Hello everyone, welcome to Skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। तो सेवेंथ मई 2024 के एडिटोरियल की बात करते हैं। यहाँ पे टाइम टू टॉक, बात करने का समय है, on Tamil Nadu, Kerala and the Mullaperiyar dam row. यहाँ पे है ना, सबसे बड़ी बात क्या है कि एक बहुत ज़्यादा पुराना, अ, 100 साल से भी प्लस का, 150 साल के आसपास का मुद्दा जो है फिर से गर्मा गया है। और ये जो मुद्दा है ना फिर से, अ, जो है बार-बार गर्माता ही रहता है। जब भी बारिश का समय आता है ना तो उस समय पे ये मुद्दा जो है उठ जाता है अचानक से, और एक तरीके की चिंता सही भी है कह सकते हैं यहाँ पे। तो बात क्या है यहाँ पे, मुल्ला पेरियार जो हमारा यहाँ पे डैम है, अ, जो कि, अ, केरला में पड़ता है बेसिकली, बट ये फ़ायदा ज़्यादा जो है तमिलनाडु को देता है, ठीक है। और इससे केरला को बहुत ज़्यादा मतलब क्योंकि 150 साल से भी, अ, ज़्यादा का समय इसको हो गया है, और जो ज़मीन वगैरह पड़ती है वो ज़्यादातर केरला की पड़ती है, या फिर आप ये बोल सकते हो सीधा-सीधा सिंपल भाषा में ये बोल सकते हो आप लोग कि अगर इसमें यहाँ पे कुछ ऊंच नीच हुई तो ये सारा नुकसान जो है किसको करेगा, केरला को करेगा। तो इस चक्कर में जो है, अ, यहाँ पे आज के एडिटोरियल में यहाँ पे बात की जाएगी कि क्या जो है प्रॉब्लम है, क्या चल रहा है, क्या जो है चीज़ें चल रही हैं। तो सबसे पहले हम जो है अपने बांध के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा सा। अ, केरल राज्य स्थित एक राजगिरी गुरुत्वीय बंद बांध है। यह समुद्र तल से 821 मीटर, सॉरी, 81 मीटर, अ, यानी कि 2890 फीट जो है ऊंचाई पर है। पश्चिमी घाट की इलायची पहाड़ियों के बीच में थेकादी इदुक्की जिले में स्थित है, जो कि केरल में पड़ता है। इसका निर्माण अठारह सौ सतासी से 85 के दौरान जॉन पेनीक्विक के द्वारा किया गया था, जिसमें मद्रास प्रेसिडेंसी के पूर्व पूर्वीय क्षेत्रों, जिसमें पूर्वीय क्षेत्र में तमिलनाडु का जो क्षेत्र है आजकल का वो पड़ता था, उसको जल प्रदान करने के लिए एक समझौते के तहत जो इसका निर्माण हुआ था। अब मैप के अंदर अगर हम देखने के लिए जाएं तो देखो ये तमिलनाडु है और ये केरला है, ठीक है। तो ये जो इनका बॉर्डर है कुछ यहाँ पे ये पड़ता है, ठीक है, एग्जैक्टली कुछ यहाँ पे पड़ता है। आप लोग थोड़ा सा गूगल करके देख लेना, मैं जितना यहाँ पे, अ, चीज़ें, क्योंकि अभी गूगल वगैरह को इन सब चीज़ों को सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है, तो भाई फ्री में तो ये क्यों दिखाएंगे ऐसी चीज़ें, है ना। तो सिर्फ इतना ही ले सकते हैं कि कुछ इनके बॉर्डर पे पड़ता है जो कि, अ, केरला के अंदर ज़्यादा पड़ता है, तो कुछ यहाँ पे इसकी लोकेशन वगैरह जो है है। तो अभी जो है अपने एडिटोरियल को देखते हैं कि क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ है, क्या चीज़ें जो है एक तरीके से चल रही हैं, ठीक है। तो दोबारा से देख लेते हैं। टाइम टू टॉक, बात करने का समय है। ऑन तमिलनाडु केरला, केरला और तमिलनाडु के आपसी जो है बातचीत करने का समय है। किसको लेके, मुल्ला पेरियार डैम को लेके जो है बात करने का समय है।
टीएन मतलब तमिलनाडु, केरला, तमिलनाडु और Kerala should discuss dam safety. Tamil Nadu और केरला को जो बांध है उसकी सुरक्षा पर जो है डिस्कस करना होगा, चर्चा करनी होगी। Legal resources must be the last resort. अगर वो बातचीत नहीं करेंगे तो एक कानूनी जो तरीका है, कानूनी जो सहारा है एक तरीके से, ठीक है, रिकॉर्स इसके बारे में पहले जिक्र कर चुके हैं हम एडिटोरियल्स में ही। तो रिकॉर्स मतलब सहारा एक तरीके से आप बोल सकते हो ना, तो कानूनी जो सहारा है फिर वो तो ज़रूरी हो ही जाएगा इस समस्या का समाधान निकालने के लिए। अंतिम जो उपाय है, अगर आप ये कहोगे कि अंतिम उपाय क्या है, तो अंतिम उपाय एक तरीके से जो है क्या होगा, आ, कानून का सहारा लेना ही अंतिम उपाय जो है होगा। चलिए बेसिक से आ, जो है पूरा डिस्कस करते हैं कि यहाँ पे एडिटोरियल में क्या दिया गया है। ओके, देखिए, Tamil Nadu's latest application in the Supreme Court of India on the Mullaperiyar Dam row shows that even 10 years after the court's decisive judgment allowing water to be stored till 152 feet from the previously reduced 136 feet, several issues with Kerala still remain unresolved. यहाँ पे जो है सबसे पहली बात तो यहाँ पे एक वर्ड आया है डिसाइसिव। डिसाइसिव अच्छा वर्ड है, एडजेक्टिव वर्ड है, पार्ट ऑफ स्पीच के हिसाब से अगर देखने जाएं इसका मतलब होता है या तो आप बोल लो अंतिम या बोल लो निर्णायक, ठीक है, अंतिम या फिर निर्णायक आप इसको बोल सकते हो। अब हम समझने की कोशिश करते हैं या फिर जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पे क्या हमें बताया गया है। तो चलिए देखते हैं। जो मुल्ला पेरियार जो बांध विवाद है उसके ऊपर जो भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय है यानी Supreme Court of India SC के द्वारा जो है लेटेस्ट जो एप्लीकेशन जो आवेदन जो दिया गया है उसके अंदर, उससे हमें ये पता चला है कि आ, जो न्यायालय है, है ना, जो न्यायालय है उसका उसके जो फैसला था उसका 10 साल बाद भी उस फैसले की जो बात की गई थी कि इसमें 142 फीट तक जो पानी है वो रखने की बात थी, उसको घटा दिया गया था कि जो सेफ्टी कंसर्न्स हैं या इस तरीके की जो चीज़ें हैं, है ना, उन सब चीज़ों को ध्यान रखते हुए 136 फीट इसमें पानी रखने की यहाँ पे बात की गई थी। तो केरल के साथ कई मुद्दे अब भी एक तरीके से अनसुलझे हुए आ, मुद्दे जो है अब भी इसी तरीके के मुद्दे जो है रह गए हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको समझ में नहीं आया होगा, ये पिटीशन या ये जो फ़ाइल किसने दायर की थी? तो ये केरला ने एक तरीके से दायर की थी कि इसकी सेफ्टी जो है ज़रूरी है, ये बहुत पुराना बाँध हो चुका है। तो इसके अंदर 142 फीट पानी रखते हैं तो कोर्ट ने कहा था कि 136 फीट पानी रख लो आप इसमें आ, कम कर लो पानी की जो आ, पानी का जो कैपेसिटी है एक तरीके से वो कम कर लो यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ जो है दोबारा से तमिलनाडु ने यहाँ पे डाल दिया कि हम तो इसमें इतना ही रखेंगे, इस तरीके की कुछ बात की गई है। और उधर से ये आ रहा है, उधर से ये आ रहा है, तो कुल मिला के मुद्दा जो है क्या है, एक तरीके से अनरिजॉल्व्ड है, अनसुलझा एक तरीके से मुद्दा है और स्टिल रिमेन अनरिजॉल्व्ड, अभी तक जो है अनरिजॉल्व्ड है, अभी तक मुद्दे का कोई भी मतलब जो है निर्णय एक तरीके से हमें देखने को नहीं मिला है। In a rejoinder to Kerala's reply in a case filed by the by an activist Tamil Nadu, the beneficiary owner state has accused accused Kerala, where the dam is located, of crying foul about the safety of 129 old structure. Sorry, मैं 150 कह रहा था, 129 ईयर ओल्ड स्ट्रक्चर है। While at the same time willfully obstructing work essential for its maintenance. अब यहाँ पे क्या बात की गई है, एक एक्टिविस्ट हैं, ठीक है ना, एक कार्यकर्ता हैं जिनके द्वारा एक जिनके द्वारा जो मामला है वो डाला गया है कोर्ट के अंदर, एक याचिकाकर्ता बोल लो, कार्यकर्ता बोल लो, एक्टिविस्ट बोल लो, उसके उसकी जो याचिका थी जो उसने दायर की थी उस मामले में केरल के जवाब में जो जो लाभार्थी जिसको फ़ायदा हो रहा है या फिर मालिक जो राज्य बोल लो आप एक तरीके से, वो तमिलनाडु है, है ना, लेकिन जगह में किसकी में ये केरल की में है, बट फ़ायदा किसको है, तमिलनाडु को है। तो क्योंकि करार हुआ था पहले, जो कि हमने वहाँ पे देखा था शुरुआत में ही, तो उस करार के हिसाब से तमिलनाडु को ही फ़ायदा होगा और इसका मालिक राज्य भी तमिलनाडु है। तो इसने केरल के ऊपर जहाँ पे ये बाँध है वहाँ पे एक सौ उनतीस साल पुरानी जो ये बाँध है उसकी सुरक्षा के बारे में ये कहा कि आप जो है एक तरीके से क्राइंग फॉल हो, आप जो है एक तरीके से बेईमानी से रोने वाले जो है व्यक्ति हो, ठीक है, इसके बारे में ये कहा, उसकी सेफ्टी के बारे में। और साथ ही उन्होंने ये कहा कि इसके साथ साथ इसका जो मेंटेनेंस है, इसका जो जो रख रखाव है इसका, वो किस तरीके से किया जाएगा। अब अगर आप इसके रख रखाव के लिए जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ होती हैं उनमें जानबूझ के आप एक तरीके से विलफुली जो है ऑब्स्ट्रक्टिंग कर रहे हो, मतलब एक तरीके से आप जानबूझ के उसके अंदर बाधा डाल रहे हो, ये सब चीज़ें जो है कही गई हैं एक तरीके से तमिलनाडु ने केरल के ऊपर जो है एक तरीके से कही है कि आप जानबूझ के इसके अंदर जो है डाल रहे हो, दबाव डाल रहे हो कि आप यहाँ पे इतना पानी मत रखो, ये मत करो, वो मत करो, तो आप जो है एक तरीके से बेईमानी से रोने वाले व्यक्ति हो, ठीक है ना। तो तमिलनाडु ने या फिर एक एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने जो है इस बात का जवाब जो है केरल को एक तरीके से दिया है कि आप लोग एक तरीके से जानबूझ के विलफुली जो है आप ऑब्स्ट्रक्टिंग कर रहे हो, जानबूझ के आप जो है इसके अंदर रोड़ा अटका रहे हो कि इसकी मेंटेनेंस भी नहीं करने देते हो, इस तरीके की जो चीज़ें हैं ना ये जो है सामने एक तरीके से आई है अभी तक। तो 150 इयर्स ओल्ड नहीं है वो, 129 इयर्स ओल्ड है यहाँ पे ये जो डैम है ये, ठीक है। Despite the constitution of the three panels, uh, for example, uh, supervisory committee, supervisory committee क्या है, uh, which was reconstituted, reconstituted by having a technical member of each state, each state मतलब दोनों स्टेट से, each state in June 2022, मतलब एक सुपरवाइजरी कमेटी बनाई गई थी जिसमें जो दोनों स्टेट्स के टेक्निकल मेंबर्स को एक तरीके से लिया गया था, जो कि जून 2022 में एक तरीके से बनाई गई थी। तकनीकी सदस्य या टेक्निकल जो पीपल हैं उनको इसमें इंक्लूड एक तरीके से किया गया था। एंड और टू सब कमेटीज, और दो सब कमेटी बनाई गई थी, one of which is under the National Executive Committee of the National Disaster Management Authority, और एक दो कमेटी बनाई गई थी, सब कमेटी यानी कि उप समितियाँ बनाई गई थी। एक समिति बनाई गई थी जिसमें दोनों स्टेट्स में से प्रत्येक स्टेट के एक तकनीकी जो है व्यक्ति को लिया गया था या तकनीकी व्यक्तियों को लिया गया था, ठीक है, प्रत्येक स्टेट से, और दो उप समितियाँ बनाई गई थी जिसमें एक जो है राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की राष्ट्रीय कार्यकारी समिति के अधीन जो है दो ये जो है क्या बनाई गई थी, उप समितियाँ बनाई गई थी, ठीक है। नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी बनाई गई थी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के द्वारा, जो अधीन उसके काम करेगी। To ensure a high level of pre prepare preparedness of to face any disaster related to dam, no one is any closer to fi-, uh, finding a solution, uh, a solution to the pending issues. अब यहाँ पे कहने की क्या बात है, देखो एक समिति बनाई जिसमें तकनीकी लोगों को शामिल किया गया प्रत्येक स्टेट के, दो उप समितियाँ बनाई गई जिसमें राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण यानी कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, उसके तहत जो है नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी दो बनाई गई, एक भी नहीं दो बनाई गई। राष्ट्रीय आपदा जो है राष्ट्रीय कार्यकारी समिति बनाई गई थी, ठीक है, नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी। तो दो ये उप समितियाँ बनाई गई। ये भी बाँध से संबंधित किसी भी आपदा का सामना करने के लिए एक हाई लेवल की जो तैयारी होती है उसको सुनिश्चित करने के लिए कोई भी जो है मुद्दे का समाधान खोजने के करीब भी नहीं जो है एक तरीके से पहुँच पाई तीनों की तीनों जो समितियाँ हैं वो, ठीक है। तो to ensure a high level of preparedness to face any disaster related to them to the dam, मतलब एक हाई लेवल की जो उच्च स्तर की जो तैयारी होती है उसको सुनिश्चित करने के लिए, है ना, एक तरीके से उसको सुनिश्चित करने के लिए जो भी डैम से रिलेटेड थी, no one is any closer, कोई भी समिति, तीनों में से कोई भी समिति, एक समिति प्लस के दो उप समितियाँ, ठीक है, क्लोज भी नहीं पहुँच पाई सॉल्यूशन के जो भी पेंडिंग इश्यूज थे, जो भी जो जो पेंडिंग यानी कि पेंडिंग को क्या बोलते हैं, जो पड़े हुए जो मुद्दे थे उनको जो है समाधान खोजने में करीब भी नहीं पहुँच पाई कोई भी समिति, ठीक है। तमिलनाडु's ग्राइवेंस, ग्राइवेंस क्या होता है, A N C E ending word है, तो यहाँ पे नाउन वर्ड आप इसको कहोगे, आप इसको बोल सकते हो गिला बोल सकते हो, शिकायत बोल सकते हो, ठीक है, शिकायत बोल सकते हो, गिला बोल सकते हो, उलाहना बोल सकते हो, है ना, उलाहना बोल सकते हो, वैसे गिला कहोगे यहाँ पे अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, ठीक है। Tamil Nadu's grievance is that the is that the reconstituted supervisory committee, despite having powers under the Dam Safety Act 2021, had miserably failed to ensure that Kerala and its, its instrumentalists, int-, instrumentalities permit and facilitate, facilitate dam strengthening and other related works. अब यहाँ पे जो केरला है वो सॉरी तमिलनाडु है, तमिलनाडु यहाँ पे क्या कहने की कोशिश कर रहा है, तमिलनाडु ये कहने की कोशिश कर रहा है कि तमिलनाडु की शिकायत है या तमिलनाडु का गिला है, एक तरीके से उसके अंदर एक शिकवा गिला है उनका, वो ये है कि जो, जो, जो रिकॉन्स्टिट्यूटेड पुनर्गठित जो सुपरवाइजरी कमेटी थी जिसको पुनर्गठित किया गया था, जो कमेटी जो पुनर्गठित की गई थी, है ना, उस जो है पुनर्गठित कमेटी के द्वारा जो बाँध सुरक्षा अधिनियम था, जो डैम सेफ्टी एक्ट था 2021 2021, उसके तहत जो शक्तियाँ होने के बावजूद भी उसके तहत डैम सेफ्टी एक्ट के तहत सुपरवाइजरी कमेटी जो थी, है ना, सुपरवाइजरी कमेटी को बहुत सारी जो है पावर्स थी, उनके बावजूद भी वो माइजरेबली फेल्ड है, बुरे तरीके से फेल्ड है, ठीक है, ये सुनिश्चित करने में कि केरल और उसके जो आ, उसके जो क्या बोलते हैं उनको इंस्ट्रूमेंटलिस्ट इंस्ट्रूमेंटलिटीज जो हैं, परमिट्स या फिर फैसिलिटेट जो डैम स्ट्रेंथनिंग है या दूसरे जो काम हैं उनके उनको जो है वो किसी भी तरीके से मजबूत जो है एक तरीके से नहीं कर पाया या फिर अनुमति एक तरीके से वो दे नहीं पाया और सुविधाएं उसको देनी चाहिए थी, जो उसका काम करना चाहिए था सुपरवाइजरी कमेटी को, वो जो कमेटी है जिस जो अधिनियम था 2021 का बांध सुरक्षा अधिनियम, ठीक है, उसके तहत उसको बहुत सारी पावर्स थी, वो बुरे तरीके से फेल है। क्यों? क्योंकि हमें वो पावर्स नहीं दे पाया जो भी हम अपने जो काम जो है उस डैम के ऊपर जो है मल मुल्ला पेरियार डैम जो है उसके ऊपर जो हम काम करना चाहते थे, उन डैम्स उस डैम के ऊपर वो काम हम जो है एक तरीके से नहीं कर पाए। इस चीज़ को लेके, इस बात को लेके जो तमिलनाडु है उसके अंदर क्या है, ग्राइवेंस है, शिकायत है, गिला है, उलाहना है ये उनका, ठीक है। Tamil Nadu has also been uh, pressing for the early completion of a uh, comprehensive dam safety evaluation within five years by December 30, 2026 as stipulated under the 2021 law. जो ये डैम सेफ्टी लॉ आया था 2021, ठीक है, इसके अंतर्गत। तो यहाँ पे क्या कहने की बात की जा रही है, यहाँ पे कहने की बात की जा रही है कि तमिलनाडु जो है ना, वो जो डैम सेफ्टी लॉ 2021 आया था, उस लॉ के अनुसार, उस कानून के अनुसार पाँच साल के अंदर अंदर, देखो 2021 में वो कानून बना है, उसमें पाँच जोड़ दो 2026 हो गया, तो 2005 साल के अंदर 2026 तक, 2021 में कानून बना और 2026 तक जो तमिलनाडु है पाँच साल के अंदर अंदर 30 सितंबर 2026 तक एक जो है व्यापक बांध सुरक्षा मूल्यांकन को जल्द से जल्द पूरा करने का एक तरीके से क्या कर रहा है, प्रेसिंग कर रहा है, दबाव डाल रहा है कि उसको जल्दी से जल्दी एक तरीके से कंप्लीट किया जाए। जो सेफ्टी एवोल्यूशन है किस कितने टाइम के अंदर, पाँच सालों के अंदर 30 दिसंबर 2026 तक उसको जो है एक तरीके से कंप्लीट किया जाना चाहिए, काम जो है उसके ऊपर हो जाना चाहिए, अनुबंध जो है वो पूरा जो एक तरीके से किया जाना चाहिए। स्टिपुलेटेड क्या होता है, अनुबंध होता है, ठीक है, वो जो टैग जो समय सीमा है, है ना, वो जो चीज़ है उसको एक तरीके से कंप्लीट किया जाना चाहिए अंडर the 2022 sorry twenty first law, ठीक है, 2021 का जो कानून है डैम सेफ्टी लॉ है 2021 उसके अंडर। तो सेफ्टी लॉज के तहत जो है वो एक तरीके से हस्तक्षेप कर रहा है या दबाव डाल रहा है, एक तरीके से आप ये बोल सकते हो।
अभी तक मुद्दा आपको काफ़ी हद तक समझ में आ रहा होगा। जब तक हम इस एडिटोरियल को कंप्लीट करेंगे तब तक और भी अच्छे तरीके से मुझे लगता है कि समझ में आ जाना चाहिए। But despite under resolved issues, judicial intervention has seen the adaptation of rule curve, a tool in decision making for smooth operation of the dam's shutters, especially during floods, and the gate operation schedule, north, no, notwithstanding Kerala's reservations. Reservations. अब यहाँ पे क्या बात की जा रही है, जो अनरिजॉल्व्ड इश्यूज हैं, हम्म, जो अनसुलझे मुद्दे हैं, वो तो एक अलग ही बा-, बात रहेगी, लेकिन जो अन-, अनसुलझे मुद्दे हैं उनके बावजूद भी केरल की जो आपत्तियाँ हैं उसके बावजूद भी, है ना, केरल की जो आपत्तियाँ हैं उसके बावजूद भी जुडिशियल इंटरवेंशंस, है ना, न्यायिक जो हस्तक्षेप हैं, उस नियम जो चक्र है, उस नियम वक्र चक्कर जो भी आप कह लो इसको, वो जो है अपनाया गया है। जो बाँध के एक श-, बाँध का जो शटर है, बाँध का जो मुद्दा है, उसको सुचारू रूप से संचालित करने के निर्णय लेने का एक, एक ये बोल सकते हो इंस्ट्रूमेंट है, एक, अ, जो है आप ये बोल सकते हो उपकरण है एक तरीके का, विशेष रूप से बाढ़ के दौरान या फिर गेट ऑपरेशन शेड्यूल के दौरान, ठीक है। इसके बारे में मैंने थोड़ा सा सर्च नहीं किया कि ये बात जो है क्या है। तो ये बाढ़ हो गई, ए-, एक नेगेटिव इम्पैक्ट ही हो सकता है ये गेट ऑपरेशन शेड्यूल। तो मतलब इस तरीके की जो अगर समस्याएँ आएँगी तो उस समय पे जो है क्या किया जाएगा। फिर केरल ने तो बहुत सारी आपत्तियाँ लगा दी, अ, न्यायिक एक तरीके से हस्तक्षेप लगाए दिए, है ना, जुडिशियल इंटरवेंशंस डाल दी, तो आगे आने वाली समस्याओं को किस तरीके से जो है एक तरीके से टैकल किया जाएगा, ये जो है अपनी तरफ से जो, अ, जो एक तरीके से तमिलनाडु है वो इन बातों को एक तरीके से बोल रहा है, बता रहा है अपनी तरफ से, ठीक है। Apart from the dam related issues, अगर हम बाँध से जुड़े हुए मुद्दों को अलग कर दें या उसके अलावा, the proposal of mega car parking project of the Kerala government is a matter of litigation. ये नाउन वर्ड है, इसका मतलब आप बोल सकते हो मुकदमा या मुकदमेबाजी, मुकदमेबाजी, इन दोनों में से डिफरेंस होता है इन दोनों में, ठीक है। इन दोनों में से कुछ भी यहाँ पे जो है मा-, बात मतलब हो सकता है, ठीक है। अब देखो, अगर हम छोड़ दें इस बात को भी, डैम से संबंधित बातों को भी अगर हम छोड़ दें, ठीक है, अगर डैम से रिलेटेड बातों को भी हम छोड़ दें, दो मिनट के लिए छोड़ दें, तो जो केरल की जो सरकार है, केरला जो गवर्नमेंट है, उसकी मेगा कार पार्किंग जो परियोजना थी उसका प्रस्ताव भी एक तरीके से मैटर ऑफ लेजिटेशन है, मुकदमेबाजी का एक विवाद है, विषय है, एक मैटर है, एक मुद्दा है, मुकदमेबाजी का मुद्दा है एक ये भी। उसकी एक मेगा कार पार्किंग परियोजना जो थी उसका जो प्रस्ताव उन्होंने रखा था उसमें भी तो प्रॉब्लम आएगी, उसकी प्रॉब्लम कौन सॉल्व करेगा फिर, ठीक है। उसके बाद the conclusion of the survey of India, survey of India that the project site is outside the leased area has been disputed by Tamil Nadu. अब यहाँ पे भारतीय सर्वेक्षण विभाग यानी कि सर्वे ऑफ इंडिया की यहाँ पे जिक्र आ जाती है। तो भारतीय सर्वेक्षण विभाग ने जो है निष्कर्ष निकाला कि जो परियोजना स्थल है ना, वो जो लीज पे दी गई थी जो जमीन, जो पट्टे पर जो जमीन दी गई थी उस क्षेत्र से बाहर है, और ये जो है तमिलनाडु के द्वारा विवादित एक तरीके से है। ऐसा कुछ नहीं है कि इन्होंने जानबूझ के यहाँ पे कब्जा किया हुआ है। वो लीज की जमीन जो है ना वो अलग है और वो मुद्दा अलग है, ये मुद्दा एक तरीके से अलग है। ये बात सर्वे ऑफ इंडिया या भारतीय सर्वेक्षण जो विभाग है उसके द्वारा बताई गई है। As for Kerala, dam safety has been uh, its primary concern and it wants uh, to proceed cautiously. अब यहाँ पे अगर केरला की बात करें, है ना, जहाँ तक केरला की बात है, जहाँ तक केरला का मुद्दा है, सवाल है, बांध सुरक्षा उसकी प्राथमिक चिंता है और उसे सावधानी से उसके विषय में आगे बढ़ने की ज़रूरत है। क्यों? जैसा कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि इसमें केरला को है ना बहुत ज़्यादा नुकसान जो है एक तरीके से झेलना पड़ सकता है अगर बाढ़ की समस्या है। अब देखो, अब अगर तमिलनाडु इस तरीके की चीज़ें कह रहा है कि इससे बाढ़ आने की संभावनाएं और भी बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स है वो फेस करनी पड़ सकती हैं, तो इसमें केरला क्यों नहीं मान रहा है? तो यही सारी चीज़ें लेके केरला भी बोल रहा है कि हमें इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, इसके अंदर पानी कम रखा जा सकता है, इसकी मेंटेनेंस की जा सकती है। अभी मुद्दा क्या है, असली मुद्दे पे ये लोग खुल के सामने भी एक तरीके से नहीं आ रहे हैं। It is time that the two state the two state governments which enjoy good relations resumed bilateral negotiations Negotiations to find a solution to pending problems while remaining retaining retaining their liberty to adapt legal recourse. यहाँ पे क्या बात की गई है? यहाँ पे बात की गई है कि जहाँ तक जो केरल का मुद्दा है, सवाल है, बाँध की सुरक्षा उसकी प्राथमिक चिंता है और उसको इसके आ, आ, इस मैटर से रिलेटेड जो है बड़े कॉशियसली मतलब बड़े अच्छे तरीके से उसको आगे बढ़ने की जो है एक तरीके से ज़रूरत है, एक तरीके से आप ये कह सकते हो। बट यहाँ से शुरू करते हैं, इट इज़ टाइम that. तो यहाँ पे जो अब ये समय आ गया, अब यहाँ पे सॉल्यूशन की बात करेगा राइट। अब वो समय आ गया है कि जो द टू स्टेट गवर्नमेंट्स, अब ये समय आ गया है कि जो दोनों की दोनों राज्य जो सरकारें हैं उनके बीच अब यह ये भी बताया गया कि good which enjoy good relations, जिनके अच्छे जो है रिलेशंस हैं, अच्छे संबंध हैं आपस में, ठीक है ना। Resumed bilateral negotiations to find a solution pending problems. उनको है ना एक दूसरे का सहयोग करने की ज़रूरत है। uh, उनको जो है एक तरीके से uh, कानूनी सहारा लेने की अपनी जो uh, जो इंडिपेंडेंसी है या स्वतंत्रता है उसको बरकरार रखते हुए जो भी उनके सामने जो समस्याएँ खड़ी हैं उनका समाधान खोजने के लिए उनको बायलैटरल जो नेगोशिएशंस हैं उनको रिज्यूम करना पड़ेगा। बायलैटरल मतलब द्विपक्षीय जो वार्ता है उसको फिर से जो है स्टार्ट करना पड़ेगा, उसको जो है रिज्यूम करना पड़ेगा, क्योंकि दोनों सरकारों के अच्छे रिलेशंस जो है इन the past देखे गए हैं, है ना। तो बातचीत करने का जो आ, मतलब एक तरीके से जो आ, बातचीत करने से प्रत्येक समस्या का एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि समाधान जो है निकल सकता है। तो दोनों गवर्नमेंट्स को बैठ के बायलैटरल जो है मीटिंग्स जो है रखनी चाहिए, द्विपक्षीय वार्ताएँ जो है एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि उनको रखनी चाहिए और इस समस्या का समाधान फिर से ढूँढने का शुरुआत एक तरीके से करनी चाहिए। Courts take their own time. अब देखो अदालतों को अपना समय लगता है, अदालतों को किसी भी आ, समय आ, किसी भी कंक्लूजन पे पहुँचने के लिए टाइम लगता है। तो यहाँ पे इसीलिए ये बात रखी गई है, courts take their own time to arrive at their conclusion. बिल्कुल यही बात मैंने आपको बताई। Even though Tamil Nadu has a more favourable track record with the Supreme Court and then the state on Mullaperiyar going Going by 2006 to and 2014 judgments. अब यहाँ पे क्या बात की गई है, यहाँ पे तो कुछ, आ, यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि तमिलनाडु का एक तरीके से यहाँ पे ज़्यादा पलड़ा भारी यहाँ पे इस लाइन के अनुसार जो दिखाने की कोशिश की जा रही है। तो देखते हैं यहाँ पे क्या किया गया है। यहाँ पे बात क्या की गई है, यहाँ पे बात की गई है कि जो कोर्ट होते हैं वो जो है अपना समय लेते हैं, जो कोर्ट होते हैं, जो अदालतें होती हैं वो अपना समय लेती हैं, है ना। अपने निष्कर्ष पर पहुँचने के लिए उनको अपना टाइम लगता है। भले ही आप ये कह सकते हो कि 2006 और 2014 के जो फैसले आए थे मुल्ला पेरियार पर, उसमें तमिलनाडु का जो है वो सुप्रीम कोर्ट के साथ एक दूसरे राज्यों की तुलना अगर हम करें तो ज़्यादा एक अच्छा एक ट्रैक रिकॉर्ड जो है रहा है, है ना। तो यहाँ पे इसी चीज़ की बात यहाँ पे कही गई है कि 2006 में इनको अच्छा रिजल्ट मिला था, 2014 में भी तमिलनाडु को एक तरीके से आप ये बोल सकते हो कि एक अच्छा जो है रिकॉर्ड जो है इनका रहा है। As water and dam safety can be used by some elements to arouse emotions, emotions ही होगा, हाँ मैंने सोचा कि इमोशंस का यहाँ पे क्या मतलब। The political leadership in both states should be proactive in threshing out. Threshing out एक फ्रेजल वर्ब होती है, the differences. अब थ्रेशिंग आउट का मतलब होता है बाहर निकालना किसी भी चीज को, ठीक है। तो आप ये बोल सकते हो कि यहाँ पे as water and dam safety can be used by some elements to arouse emotions, क्योंकि यहाँ पे पानी और बाँध की जो सुरक्षा है उसका uh, जो है इस्तेमाल कुछ, uh, कुछ एलिमेंट्स, कुछ तत्व, arouse elements, some elements to arouse emotions, कुछ तत्व ऐसे होते हैं जो भावनाओं को भड़काने का काम जो है करते हैं। आ, यहाँ पे some elements to arouse emotions, हाँ अभी यहाँ पे क्या बात आई है, एक गहरी बात आप यहाँ पे बोल सकते हो, क्योंकि इसके ऊपर भी राजनीति होती है, होती भी आई है, होती भी रही है। अब एक इससे थोड़ा सा हटके मैं एक बात कर लेता हूँ, S Y L Sutlej Yamuna link, हमारे हरियाणा और हमारा जो बड़ा भाई है पंजाब, हमारी दोनों स्टेट्स के बीच में मुद्दा रहता है। इसको लेके काफ़ी हमारी स्टेट्स की जो गवर्नमेंट्स हैं राजनीतियाँ करती हैं, पूरे इवन पूरे ये जो नदियों का पानी का मुद्दा जो होता है इसके ऊपर इजीली आप जो है देखते हो कि यहाँ पे देखने को मिलता है हमें जनरली कि राजनीति काफ़ी बहुत ज़्यादा यहाँ पे होती है, है ना। तो यहाँ पे पानी और बाँध सुरक्षा का जो इस्तेमाल है, एक तरीके से कुछ तत्व, कुछ बैड एलिमेंट्स यहाँ पे मैं कहूँगा, क्योंकि इसने लिखा हुआ नहीं है बट मैं अपनी तरफ से जोड़ रहा हूँ इस बात को, वो जो है भावनाओं को भड़काने के लिए इन मुद्दों का यूज़ कर सकते हैं। इसलिए जो दोनों स्टेट्स हैं, जो The political leadership in both states, जो, जो राजनीतिक जो नेतृत्व है दोनों स्टेट्स के अंदर, should be proactive, उनको प्रोएक्टिव होना चाहिए इन थ्रेशिंग आउट, इन मुद्दों को दूर करने में, मतभेदों को दूर करने में उनको क्या हो जाना चाहिए, एक तरीके से प्रोएक्टिव हो जाना चाहिए। एक तरीके से आप ये बोल सकते हो उनको सक्रिय जो है हो जाना चाहिए। The proposed talks, अगर आप बात करेंगे प्रपोज्ड मतलब प्रस्तावित, प्रस्तावित जो टॉक्स होंगी, वार्ताएँ होंगी, बातचीत होंगी, मीटिंग्स होंगी, even in the event of not leading to any major breakthrough may at least provide both states an opportunity to appreciate each other's position better and leave no room for uh, vested interest in vitiate the atmosphere. बड़ी अच्छी जो है एक तरीके से यहाँ पे बात की गई है कि अगर, अगर प्रपोज्ड टॉक्स होंगी बिटवीन these two states, अगर प्रपोज्ड मतलब प्रस्तावित जो मीटिंग्स होंगी, वार्ताएँ होंगी, बातचीत होंगी, टॉक्स होंगी, वो किसी भी बड़ी सफलता की ओर नहीं ले जाने की स्थिति में भी अगर उन सफलता, अगर मीटिंग्स हो रही हैं, मीटिंग्स पे मीटिंग हो रही हैं, मुद्दा, मुद्दे का हल नहीं निकल रहा है, उस स्थिति में भी कम से कम दोनों राज्यों को एक दूसरे की स्थिति को बेहतर तरीके से सराहना करने का अवसर जो जरूर देंगी और माहौल को खराब करने के लिए, ठीक है, माहौल को जो बैड एलिमेंट्स का मैंने यहाँ पे जिक्र किया, सम एलिमेंट्स की जगह पे बैड एलिमेंट्स का यहाँ पे मैंने जिक्र किया, उनको, उन एलिमेंट्स को अपने जो स्वार्थ होते हैं, है ना, अपनी जो खुद के जो सेल्फ इंटरेस्ट्स होते हैं या वेस्टेड इंटरेस्ट्स होते हैं, उनको माहौल खराब करने का जो है जगह बिल्कुल भी नहीं मिलेगी उन लोगों को। जो ये आपस की जो प्रपोज्ड टॉक्स होंगी इनका इन्फ्लुएंस इतना अधिक होगा, अब मे बी अगर रिजल्ट नहीं निकल सकता, अगर मुद्दे का सॉल्यूशन नहीं होता, तो कम से कम वहाँ पे, अ, जो दूसरे लोग हैं, जो बैड एलिमेंट्स हैं, उनको वहाँ पे राजनीति करने का इतना ज़्यादा बिल्कुल भी मौका वहाँ पे नहीं मिलेगा। तो that's it, आज के लिए इतना ही था। तो ये था हमारा एडिटोरियल सेवन्थ मई 2024। मिलेंगे नेक्स्ट डे नेक्स्ट एडिटोरियल के साथ। तो thanks for watching, thank you, thank you so much. और, अ, और मैं आपको क्या कहूँ कि वीडियो को आप जो है शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, प्यारा सा कमेंट छोड़ सकते हो और वीडियो को लाइक तो आपने कर ही देना है। टेन अराउंड टेन लाइक्स होते हैं, आप लोग इसको फिफ्टीन पे लेके जाओ, फिर ट्वेंटी पे लेके जाओ, धीरे धीरे हंड्रेड पे लेके जाओ, ऐसी चीज़ें चलेंगी। शेयर करते रहोगे तो मुझे बड़ा अच्छा लगेगा, धीरे धीरे बेस्ट होंगी चीज़ें आगे, पॉसिबिलिटी है इन the future, ठीक है। तो thanks for watching, thank you.